कृषि कानूनों को लेकर इस वक्त की सबसे बड़ी खबर सामने आई है। कृषि कानूनों पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी है। इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने चार सदस्यीय टीम गठित की है। इसमें एक एक्सपर्ट रहेगा तो एक रहेगा इसमें जो अर्थशास्त्री होगा, तीसरा एक सरकार का नुमाइंदा होगा और चौथा एक कृषि नेता होगा। इसके साथ ही जो सबसे बड़ा जो फैसला है इस पर वहीं किसान जो नेता हैं, तमाम बड़े किसान नेता हैं, वो कह रहे हैं कि ये सरकार जो चाहती थी वही है, ये इसको सरकार के हक में नहीं ले रहे हैं, ये इसको किसानों के हक में नहीं ले रहे हैं। ये बता रहे हैं कि सरकार जिस तरह से जो चाहती थी ये वही कानून है, ये उन्हीं पर पहल कर रहे हैं, उन्हीं पर अमल कर रहे हैं। इसको एक तरीके से जो किसान हैं वो ले नहीं रहे हैं, उसको उस तरीके से मानने को तैयार नहीं है। इस पर हमारे साथ बातचीत के लिए एक नेता, किसान नेता मौजूद है यहाँ पर। ये बताइए, आज जो फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, इसका आप सम्मान करते हैं, इसको आप मानते हैं?
हाँ, इसका तो सम्मान करो करा सुप्रीम कोर्ट का। तो फिर बात यह है जो जिस तरह अर्जुन थी
अगर आप सम्मान करते हैं तो कृषि आंदोलन जो है उस पर थोड़ी देर के लिए रोक लगेगी या फिर अभी आप कृषि आंदोलन खत्म करने जा रहे हैं?
ना, खत्म का तो मतलब को नहीं, खत्म का तो को सवाल पैदा को नहीं। वो उस वाली बात है कि अर्जुन ते बोल था कि आपने मछली दिखाई दिया है, बोले कौन दिन दी, बोले और क्या दिखा है, बोले आँख, आँख में तीर मारना था। हमने तीन कानून दिखे हैं, मतलब कानून वापसी तो ये किसान वापसी तो हमें तो मतलब छब्बीस तारीख की तैयारी है। मैं हरियाणा से हूँ, हरियाणा से पाँच हजार तो मतलब महिलाएं आएंगी ट्रैक्टर पर तिरंगा लगा के।
कृषि कानूनों पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी है, इसके बाद क्या आप कहते हैं, आंदोलन जारी रहेगा या आंदोलन थमेगा कुछ दिन के लिए?
ना ऐसा ना इसने अदालत ने तो रोक लगवा दी, बनाए तो मोदी के है ना यो, हम तो रद्द करवाने हैं कानून।
कानून रद्द कराने अभी रोक लगाई गई है। उन्होंने कहा है कि एक एक्सपर्ट भी बैठेगा, एक अर्थशास्त्री भी बैठेगा।
टालने की बात है, ये किसान को यहाँ से तितर बितर करने की बात है, लेकिन किसान नहीं हटेगा।
अगर बात हट पे ही डटी रहेगी, अगर कृषि कानूनों को वापस लेने की बात रही, देखिए सरकार कहती है कि कानून एक रात में या एक दिन में नहीं बनाएगा, ये सालों साल इन पर गहन चर्चा हुई, बातचीत हुई, इन पर जांच की गई, हर चीज़ की गई, इस पर बात भी की गई है तमाम लोगों से, उसके बाद कानून बनाए गए हैं। कानून जब बने उसके बाद जिस तरीके से विरोध प्रदर्शन देखने को मिला, इसके बाद अगर आज सुप्रीम कोर्ट कहता है कि फिलहाल के लिए जो कानून है उन पर रोक लगा दी जाती है, अब क्या समस्या?
मैं दूंगा जवाब। ये कांग्रेस ने लिख के रख, रखा था दो हज़ार बारह में, वीडियो देख ले, सुषमा स्वराज ऊपर जा रही, सु-, सु-, सुधर सुधार स्वर्ग, तो उसकी बहस चल रही है। सुषमा स्वराज तो कहती है गलत है, यानी कि सारी भाजपा, और कांग्रेस लिखने वाली कहती है बहुत अच्छे हैं। ये दो हज़ार बारह में लिख के धर दिया था और लॉकडाउन की आड़ में ये जबरदस्ती मोदी ने लागू कर दिया। तो ये मतलब सुपर, सुप्रीम कोर्ट का अपना जिक्र करे, इसका क्या है, लिखने वाला तो ये है। हमारी मांग तो थी स्वामीनाथन की रिपोर्ट लागू करो, वो भी मांग इसलिए थी कपड़े काट के घूमे कर दे, तो इसलिए मांग तो वह थी, वे तो खत्म कर दिए, ये और खोस लिया जमींदार का।
सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद माना जा रहा है कि सरकार बैकफुट पर है, क्योंकि कृषि कानूनों पर फिलहाल के लिए रोक लगा दी गई है। कृषि और किसान इस तरीके इसको फैसले को किस तरह से लेते हैं?
देखिए, ये गुमराह किया जा रहा है, कमेटी बना के भी गुमराह किया जा रहा है और इस तरह के फैसले से भी।
कमेटी में किसान नेता भी मौजूद रहेंगे, किसान नेता भी होंगे कमेटी में।
जब तक ये काला कानून पूरी तरह वापस सरकार नहीं लेती है, किसान यहाँ से नहीं हटेगा।
ऐसे ही शहादतें होती रहेंगी, ऐसे ही हम जैसे बुजुर्ग मरते रहेंगे यहाँ पर, तब तक पूरी तरह हम यहाँ पर डटे हुए हैं।
कृषि कानूनों पर जब रोक लग गई है, ऐसे में अभी आगे तक जब तक बातचीत नहीं होती है, कमेटी बनेगी, कमेटी में चार लोग इस पर चर्चा करेंगे, एक अर्थशास्त्री भी होगा, एक इसका जानकार भी होगा, एक किसान नेता भी होगा, एक सरकार का भी नुमाइंदा होगा। चारों लोग अगर बैठकर बात करते हैं तो एक असली हल निकलकर सामने आएगा, ऐसा नहीं दिखता आपको?
ये सरकार कोर्ट के द्वारा लागू कराना चाहती है, सीधा सीधा नहीं, अब कोर्ट के द्वारा लागू कराना चाहती है कानून को।
Supreme Court और सरकार दोनों अलग अलग कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज हैं, अगर दोनों अलग अलग हैं तो आप इसको कैसे कह सकते हैं कि सरकार सुप्रीम कोर्ट के थ्रू करवा रही है ये?
यथार्थ और सिद्धांत और व्यवहार दोनों अलग अलग हैं। आप सिद्धांत कह सकते हैं अलग अलग है, लेकिन व्यवहार में वो दोनों अलग एक ही हैं।
देखिए, Supreme Court of India, Supreme Court of India के जो चीफ जस्टिस हैं उन्होंने भी फैसले सुनाते वक्त ये बात कही है कि किसानों को भी जो अपना हट है, जो अपनी जो हट जिस पर वो मजबूत है, उसको भी थोड़ा सा लचर रवैया दिखाना होगा, किसानों को भी थोड़ा समझना होगा चीज़ों को।
जितने भी जजमेंट आ रहे हैं ना, वो सरकार के पक्ष में ही आते हैं सब, ऐसा नहीं है किसान के हित माने। अब ये एक बार को आंदोलन खत्म हो जाए सिर्फ, ये ये चाहती है सरकार कोर्ट के द्वारा, एक बार चले जाएंगे फिर उसके बाद धीरे धीरे लागू कर देंगे।
चार सदस्यीय जो कमेटी बनाई गई है उसमें सरकार का भी नुमाइंदा है, कृषि का भी नुमाइंदा है, किसान नेता भी मौजूद रहेगा, एक्सपर्ट भी मौजूद रहेगा। ऐसे में समस्या कहाँ है?
समस्या ये है मान्यवर, कोई चीज़ आपको पसंद नहीं है क्या स्वीकार करेंगे? कोई खाना आपको पसंद है स्वीकार करेंगे? नहीं पसंद है तो नहीं स्वीकार करेंगे। जब किसान को ये बिल पसंद ही नहीं है तो सरकार खामखा क्यों थोप रही है किसानों के ऊपर?
देखिए, इस बिल पर सरकार का जो पक्ष है वो सीधा और साफ है। वो कह रही है कि ये एक रात या एक दिन में बनाया हुआ बिल नहीं है, कानून नहीं है, इस पर बीसों सालों से तैयारी चल रही थी, मसौदे तैयार हो रहे थे, ब्लूप्रिंट तैयार हो रहे थे, उसके बाद इसको अमल में लाया गया है। अगर किसान जो सरकार जो है अगर वो कहती है कि ये किसानों के हित में है, तो किसान इस चीज़ को समझने के लिए तैयार क्यों नहीं है? जैसा कि अभी एक मेरे साथ हरियाणा से एक किसान जो मौजूद थे, उन्होंने जानकारी दी कि वहाँ पर जो चीफ मिनिस्टर साहब थे उनकी रैली थी, किसान के साथ संवाद था। अगर किसान के साथ संवाद करने के लिए कोई मुख्यमंत्री आ रहा है, लेकिन उनकी रैली में तोड़फोड़ की गई, उनकी रैली को वहां पर नहीं होने दिया गया, तो ऐसे में किसान कैसे समझेंगे? सरकार उनको समझाए कैसे कि ये हित में है या नहीं है?
किसान पूरी तरह समझ समझ चुका है इस सरकार को। सरकार झूठी है, सरकार निकम्मी है, किसान को बर्बाद करने पर तुली है, पूरे देश को बर्बाद करने के लिए तुली है। आज ये kisan andolan नहीं है, ये पूरा जन आंदोलन हो चुका है। और जब तक इस इनके बिलों को और इस सरकार को उखाड़ के नहीं फेंक देंगे तब तक किसान नहीं थमने वाला है पूरे देश का।
जी बिल्कुल, जोश बहुत है। यहाँ पर एक और मेरे साथ शख्स मौजूद हैं, भारत का संविधान यहाँ पर लेकर आए हुए हैं। ये बताइए, आज जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा, आप संविधान की किताब पकड़े हैं, सुप्रीम कोर्ट ने जो कहा उसका मानते हुए अभी कृषि का जो आंदोलन है वो थोड़े दिनों के लिए थमने को दिखेगा?
देखिए, हमारा जो संविधान है इसमें सबसे पहले लिखा है सत्यमेव जयते। अगर एक तरफ संविधान है तो दूसरी तरफ सत्यमेव जयते भी है। जो आपको संसद पे पे मिलेगा, खुद राष्ट्रपति भवन में मिल जाएगा, प्रधानमंत्री क्या भी सत्यमेव जयते यही लिखा हुआ है। अब सवाल ये है कि मैं अलमदार अब्बास ये कहना चाहता हूँ कि जब ये बिल लाया गया किसानों के ऊपर, तो हमारे जो केंद्रीय कृषि मंत्री थे उन्होंने सारे प्रदेश के कृषि मंत्रियों की बैठक बुला के सहमति नहीं ली।
नहीं, इसमें उनका ये कहना है कि कईयों सालों से इस पर चर्चा हो रही थी, कईयों सालों से इस पर तैयारी चल रही थी।
देखिए, ये लोकतंत्र है और लोकतंत्र में हमें पिछली बातों को भूल के अब हमें ये देखना है कि हमें वर्तमान में क्या करना है। वर्तमान में ये करना है कि प्रधानमंत्री को एक तो मुख्यमंत्रियों का बैठक बुलानी चाहिए थी, संसद में लोकसभा राज्यसभा बिल को रखने के से पहले वो नहीं किया। अब सवाल ये है कि अब ये इस आंदोलन को इतने दिन हो गए, अब कैसे बात किया जाए। जो बातचीत हो रही है, बातचीत एक सार्थक है, हमें आशा है कि इसका समाधान निकलेगा। लेकिन मैं अलमदार अब्बास प्रधानमंत्री से कहूँगा कि वो पूरे केंद्रीय मंत्रिमंडल की एक बैठक बुलाएं
आप किसान हैं, कहाँ से हैं आप?
और पाँच दस मिनट में राष्ट्रपति पहुंच जाए। उसके देखिए, किसान और मजदूर दोनों जुड़े हुए हैंगे।
आप किसान हैं, कहाँ से हैं आप?
मजदूर वो है जो किसानों के खेतों पे काम करता है। आज डॉक्टर, इंजीनियर, वकील के अगर लड़के भी देखें तो वो या तो किसान है या मजदूर हैं। ये किसानों का जो है आंदोलन जो है देश की अस्सी पिचासी प्रतिशत जनता से जुड़ा हुआ है। मैं जो हूँ, मैंने खुद किसानी करी, मजदूरी करी है। कहाँ? बुलंदशहर में।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। ये बताइए,
अंत में मैं, मैं एक बात कहूँगा कि प्रधानमंत्री, मैं अलमदार अब्बास ये कहूँगा कि अपने विशेष अधिकार का प्रयोग करते हुए इस बिल को तुरंत वापस ले लें। मुझे आशा है प्रधानमंत्री ने धारा 370 हटा दी।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया। पीछे जो है यहाँ पर गहमा गहमी भी बढ़ती जा रही है। यहाँ पर तमाम जो किसान हैं, किसानों की संख्या बल जिस तरीके से आंदोलन बढ़ता जा रहा है उस तरीके से संख्या बल भी बढ़ता जा रहा है। सामने मंच मौजूद है जहाँ से किसान नेता बता रहे हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया है वो उसको सीधे सीधे अपने हक में नहीं बता रहे हैं। वो कह रहे हैं कि इसमें सरकार का जो सरकार की जो मंशा थी उसी को ये अमल में लाया गया है, सरकार की जो मंशा थी उसी को आगे बढ़ाया गया है। इसको किसान जो है अपने हक में नहीं बताते हैं। यहाँ पर और भी कुछ मेरे साथ लोग मौजूद हैं। सर, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, जिस तरीके से जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है उसमें कृषि कानूनों पर फिलहाल के लिए रोक लगा दी गई है, कमेटी गठित की गई है, ये फैसला सरकार के हक में है या किसान के हक में है?
ये तो सरकार के हक में है, हमारे हक में कहाँ है?
नहीं, कृषि कानूनों के खिलाफ अगर आंदोलन है और इसी पर सुप्रीम कोर्ट, सबसे बड़ी जो देश की बॉडी है, जो सबसे बड़ा कोर्ट है, वो रोक लगा देता है, तो इसे किसान के हक में क्यों ना समझा जाए?
किसान के हक में कहाँ है? किसान तो बेचारा कहाँ बैठा है, देखो ना कि, कि कैसी हालत कर रखी है।
किसान तो कोर्ट में गया नहीं, फिर किसान के हक में कहाँ से आ गई?
नहीं, अर्जियां तो संगठन की तरफ से ही लगाई गई थी,
नहीं, किसानों ने नहीं लगाई, ये मत कहो कि किसानों ने लगाई।
तो इसका फैसला सड़क पर निकलेगा, कैसे निकलेगा इसका फैसला, कैसा समाधान कैसे आएगा?
सड़क पे ही निकलेगा और सड़क पे ही सब कुछ होगा।
सरकार जो है लचर रवैया दिखाते हुए प्रस्ताव भी दिए, संशोधन की भी बात कह रही है, इसमें समस्या कहाँ अटक रही है?
हैं, संशोधन हमें चाहिए ही नहीं। हम हमारी मांग ये दो ही हैं, हैं या कानून रद्द हो या या, या एमएसपी को कानूनी कानूनी कानून पास किया।
देखिए, समस्या यहाँ आ रही है कि एक तरफ किसान भी अपनी हट पर डटे हुए हैं और दूसरी तरफ सरकार भी अपने पक्ष पर डटी हुई है। डेडलॉक की स्थिति बन चुकी है, काफी समय बीत चुका है, समस्या किसानों को भी हो रही है और समस्या तमाम बाकी लोगों को भी हो रही है।
तो वो तो सरकार को जो
इसमें आज जो सबसे बड़ा ब्रेक दिया वो सुप्रीम कोर्ट ने दिया। सुप्रीम कोर्ट ने बताया कि अभी फिलहाल के लिए कानूनों को रोक लगा दी गई है।
नहीं, वो तो ठीक है, उसको हम हम उसको सपोर्ट करते हैं, हम उनको सपोर्ट करते हैं, परंतु यहाँ जब तक हमारे दो मांगे पूरी नहीं होंगी ये किसान नहीं जाने वाला।
मांगे पूरी कैसे होंगी जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि चार सदस्यीय जो कमेटी बनाई जाएगी उसमें एक एक्सपर्ट भी मौजूद रहेगा, उसमें एक अर्थशास्त्री भी मौजूद रहेगा, एक किसान नेता भी मौजूद रहेगा, एक सरकार का भी नुमाइंदा मौजूद रहेगा।
ये किसानों का हमेशा,
तो ये बीच का रास्ता निकालने की जरूरत, आपको नहीं लगता बीच का रास्ता निकाला जा रहा है?
किसानों का किसानों को हमेशा भ्रम में रखा गया है, पूरी जिंदगी भ्रम में रखा गया है। अब किसानों के लिए एक ही यही मौका है अपनी मांगे मनवाने का।
देखिए, समय बहुत सारा बीत चुका है और अभी तक कोई जायज फैसला निकल कर नहीं आया, कोई बीच का रास्ता जो है नहीं निकला है।
इसमें बीच का रास्ता हमें चाहिए ही नहीं ना। एक तरफ तो खाई है, है दूसरी तरफ कुआं है, है हम किस में गिरे?
देखिए, देखिए, सरकार जब ये कहती है कि ये जो कानून है ये किसानों के हित में है, इसमें किसानों का हित छिपा हुआ है,
किसान कहाँ गिरे? नहीं, कौन सा हित है? ये तो अंबानी अडानी का हित है, जिनको पहले गोदाम बन गए हैं इस देश के अंदर। और पूरे छः साल के अंदर हमने देख लिया अमीर पार्टियों का ही को फायदा हो रहा है, गरीब गरीबों को ये
इन कानूनों से पहले जो कान, इन, इन, इन कानूनों के लागू होने से पहले जो कानून थे उन्हें आप बेहतर मानते थे?
हम बेहतर बेहतर तो कोई भी नहीं था, है संशोधन की जरूरत थी, इस इस टाइप के संशोधन की जरूरत नहीं थी।
बेहतर नहीं था, संशोधन की जरूरत थी। समस्या कहाँ? एमएसपी को लेकर आपको थोड़ा अंडरस्टैंडिंग में कमी है, क्या है?
नहीं, जैसे जियो का हुआ, जियो सिम आई पहले फ्री में दी उसने, फिर हैं फिर आज अब क्या हालत है, है कि बीएसएनएल ख़त्म हो गया है, हैं और ट्रेनें हमारी ख़त्म हो गई हैं।
सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद भी अगर नहीं बात बनती है तो फिर बात कैसे बनेगी?
मुझे लगता है सरकार प्यार से बात नहीं करना चाह रही थी, इसी कारण ये बात यहाँ तक पहुँची है। अगर तीन महीने से जब किसान पंजाब में जब आंदोलन कर रहे थे तो कुछ सुनने वाला नहीं था, और शायद सरकार यही चाहती थी कि किसानों का धैर्य की परीक्षा ले रही थी और उन्होंने इतना टाइम लिया और ये कि इसको बढ़ने दिया। अगर उनके मन में वास्तव में इच्छा होती किसानों के हमदर्द होने की, तो शायद वो इस कानून को पालन, कानून कानून को बनाने से पहले वो किसानों के जो नुमाइंदे हैं उनसे बात करते।
बिल्कुल, सर्द मौसम, ठंड भी बढ़ती जा रही है, बारिश का भी देखने को बीच में कहर जो है वो मिलता रहता है। इस बीच जो kisan andolan है वो महीने भर से भी कई ज़्यादा आगे निकल चुका है। डेडलॉक की स्थिति बन गई थी, ब्रेक दिया सुप्रीम कोर्ट ने, इस पर एक नया फैसला अपडेट आया। इस बीच एक मेरे साथ एक अम्मा मौजूद हैं, ये बताइए आप कहाँ से आई हैं?
मैं आई तो यहीं से हूँ गाज़ियाबाद से, लेकिन रहने वाली मैं मथुरा डिस्ट्रिक्ट की हूँ। मैं किसान की बेटी हूँ। मैं मेरे नाम पे भी थोड़ी सी खेती, मैं भी किसान हूँ, इसलिए मैं आप लोगों का सबका सपोर्ट करने के लिए।
अम्मा, समर्थन में आप आई हुई हैं, आप ये बताइए कि समस्या का समाधान आप किस तरीके से और कैसे समझती हैं?
बस वही है, तीनों कानून ख़त्म करने पड़ेंगे और एमएसपी पे
तीनों कानूनों से खत्म करने से कम में बात नहीं बनेगी।
और वो एमएसपी मतलब सही तरीके से जैसा किसान चाहते हैं वो करना चाहिए ना।
बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, जो बात है वो बात साफ है और लगातार साफ है। किसान जो है वो जरा भी संशोधन को लेकर राजी होने के अभी तक मूड में नहीं दिख रहे हैं। आंदोलन लगातार जारी है, आंदोलन बीच बीच में कहीं ना कहीं उग्र भी हो जाता है, लेकिन शांति प्रिय जो है वो आंदोलन लगातार चल रहा है। शांति की जो व्यवस्था है वो लगातार जारी है। इस तरीके का आंदोलन बहुत ही कम देखने को मिलता है जहां लाखों किसान सड़क पर हो और शांति व्यवस्था बिल्कुल पूरी तरह बनी रहे। खाने की व्यवस्था, पीने की व्यवस्था, रहने की व्यवस्था, सोने की व्यवस्था, टीवी की व्यवस्था, वॉशिंग मशीन की व्यवस्था, तमाम चीज़ों के बीच यहाँ पर एक सिटी डेवलप कर लेना और इस तरह से यहाँ पे रहना। लेकिन इसमें जो डेडलॉक की स्थिति बन गई थी किसान और सरकारों के बीच, उसमें जो सबसे बड़ा ब्रेक जो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने दिया, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इन पर रोक लगाई जाएगी, एक कमेटी बनाई जाएगी जिससे बीच का रास्ता निकालने की कोशिश की जाएगी, लेकिन किसानों ने इसे सीधे सीधे नकार दिया। आपको बता दें कि इसको सीधे सीधे से नकार दिया गया है। किसानों का कहना है कि जो सरकार की जो मंशा थी ये उसी मंशा पे अमल किया गया है। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को वो अपने हक में फैसला नहीं बताते हैं। उनको कहना है कि ये कहीं ना कहीं सरकार का जो सरकार चाहती थी ये उसी तरीके से इसको लिया जाएगा। फिलहाल आंदोलन जारी रहेगा। ये सबसे बड़ा अपडेट आपको बता दूं, फिलहाल आंदोलन जारी रहेगा। आंदोलन टस से मस होने की स्थिति में नहीं देख रहा है। किसानों का जो रुख है वो लगातार साफ है। वो कह रहे हैं जब तक किसान जो कानून है उन पर रोक लगाने से वो यहाँ पर खुश नहीं है, वो इसको अपने हक में नहीं मानते। वो कह रहे हैं कि जब तक इन कानूनों में बिल्कुल रद्द नहीं कर दिए जाते, रोक से बात नहीं बनेगी, जब तक रद्द नहीं कर दिए जाते तब तक वो लोग यहाँ डटे रहेंगे, यहाँ पर टिके रहेंगे और आंदोलन इसी तरह से जारी रहेगा। गाजीपुर बॉर्डर से कैमरामैन सरताज के साथ मैं काविन चौहान, Newz World India के लिए।